हमें पता है कि google यूज़र एक्सपीरियंस को बड़ा प्रेफर करता है और जिस तरह से हम टेक्स्ट में Relevancy देखते हैं, उसकी क्वालिटी देखते हैं, उसी तरह से हम इमेजेस में भी Relevancy और उसकी क्वालिटी देखते हैं। Relevancy और क्वालिटी से क्या मुराद है? अब ये वेरी करेगी बिज़नेस टू बिज़नेस कि आपका बिज़नेस क्या है, उसके ऊपर आपने पेज कौन सा बनाया है और उस पेज के ऊपर इमेज कौन सा लगा हुआ है। अब ये Relevancy एक एक क्लास में या एक वर्ड में नहीं डिस्क्राइब हो सकती, ये हर बिज़नेस की या हर तरह से हर पेज की डिफरेंट हो सकती है। सो, ये आपने देखना है कि ये कैसे इम्प्रूव हो सकती है। और क्वालिटी से क्या मुराद है? क्वालिटी से मुराद ये है कि वो इमेज जो हो वो देखने वाला हो, वो खूबसूरत होना चाहिए, वो इंफॉर्मेटिव होना चाहिए, वो डिस्क्रिप्टिव होना चाहिए। क्वालिटी तब बिल्ड होती है जब लोगों को वो चीज़ अच्छी लगती है। सो Relevancy और क्वालिटी ये मैं नहीं कह रहा, ये बेसिकली google की गाइडलाइंस हैं कि आप इन दोनों चीज़ों पे ध्यान दें, क्योंकि अल्टीमेटली ये दोनों चीज़ें आपकी वेबसाइट को हेल्प करती हैं, आपके कन्वर्जन्स को हेल्प करती हैं और आप पर रिटेंशन को हेल्प करती हैं। अब रिटेंशन और कन्वर्जन से क्या मुराद है? रिटेंशन से मुराद ये कि अगर आपका पेज अच्छा है, उसके ऊपर टेक्स्ट भी अच्छा लिखा हुआ है, फिर आपने इमेजेस भी उसके ऊपर बड़े अच्छे जो दिखने में भी अच्छे लग रहे हैं और वो क्वालिटी वाइज भी अच्छे हैं, अगर आपने वो इमेजेस भी लगाए हैं तो यूज़र ज़्यादा देर रुकेगा। अगर ज़्यादा देर रुकेगा तो डिसीजन लेने में उसको आसानी होगी, वो ज़्यादा देर टाइम आपके साथ स्पेंड करेगा तो ज़्यादा आपसे एसोसिएट होगा और फिर वो कन्वर्ट भी होगा। मतलब कि या तो वो आपसे साइन अप करेगा, या तो आपसे आपको कॉल करेगा, या तो वो आपसे जो है ना वो कुछ भी जो आप बेच रहे हैं वो बाय कर लेगा। तो ये चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं। अब इसका कुछ लोग कहेंगे कि डायरेक्टली इम्पैक्ट नहीं है SEO की रैंकिंग के ऊपर, लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि google इसको गाइडलाइंस में बताता भी है अपनी कि आपने Relevancy और क्वालिटी देखनी है, और वो उसको मेजर भी करता है, क्योंकि अगर इमेज पे और इमेज अच्छा होगा, पेज अच्छा होगा तो लोग रुकेंगे, और अगर लोग रुकेंगे तो इसका मतलब ये है कि वो आ, आपका जो रिस्पॉन्स रेट है, मतलब कि आपका जो रिटेंशन रेट है वो बढ़ जाएगा और इसकी वजह से google भी आपको ज़्यादा रैंकिंग देगा।